जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि मां भगवती कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मां आपको हमेशा खुश रखे, आप पर मां भगवती कृपा सदैव बनी रहे। दोस्तों, आज का हमारा विषय रहने वाला है सिंह राशि को लेके 2023 का जनवरी का महीना आप लोगों के लिए क्या लेके आया है, आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, मानसिक स्थितियां कैसी रहेंगी, व्यवसाय कैसा चलने वाला है और जॉब में क्या खूबसूरत बदलाव है, और जिनका विवाह हो चुका है उनके लिए महीना कैसा रहेगा और जिनका नहीं हुआ है क्या उनके विवाह के योग हैं, इन सभी विषय पर आज की हमारी ये चर्चा रहेगी। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर स्वागत करता हूं और एक आपसे बड़ा प्यारा सा निवेदन कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, कमेंट में जानकारी कैसे लगी है जरूर बताइएगा ताकि आगे भी वीडियो आप तक पहुंच पाए। जैसे ही बेल आइकन को प्रेस करेंगे आपके पास हमारी जैसे ही कोई और आगे कोई नई जानकारी आएगी वो आप तक पहुंच जाएगी। चलिए दोस्तों, विषय पर आगे बढ़ते हैं। देखिए, सिंह राशि का स्वामी है सूर्य। यह फलादेश सिंह लगन व चंद्र राशि पर निर्धारित रहेगा। अब अगर बात की जाए सिंह राशि की, जो ग्रह क्रम किस प्रकार से है कि सिंह लगन का स्वामी पंचम भाव में बुध के साथ बुध आदित्य योग निर्मित करके बड़ी खूबसूरत स्थिति में विराजमान है। स्वास्थ्य के लिहाज से दोस्तों देखा जाए तो 14 जनवरी तक स्वास्थ्य बड़ा अच्छा रहने वाला है, परंतु 14 जनवरी के बाद स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। बुखार, ब्लड में इंफेक्शन, एलर्जी, खांसी, जुकाम, और इस समस्या से भी आप बच सकते हैं यदि आप अपने नियमों का, स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो इन समस्याओं से आप बच सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सावधानी न बरते और ये होके रहेंगी, आपकी सावधानी सतर्कता आपको बड़ी से बड़ी समस्या से बचाएगी। तो यहां पर सूर्य का छठे स्थान में होना स्वास्थ्य के लिहाज से अच्छा नहीं देखा जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों विद्यार्थियों के लिए। विद्यार्थियों के लिए तो ये बड़ा ही सुनहरा अवसर है कि विद्यार्थी अगर मेहनत करे तो रिजल्ट उनको ना मिले ऐसा संभव नहीं हो सकता। जो 2022 में आपने परेशानियां देखी हैं कि मेहनत बहुत की फल कम मिला, परंतु इस वर्ष और इस माह में आपके लिए बहुत कुछ अच्छा है। आपकी जो पिछले वर्ष में जो आपने मेहनत की थी, जो परेशानियों का आपने सामना किया था, उन सब का आपको फल स्वरूप 2023 के जनवरी के महीने से मिलना प्रारंभ हो जाएगा और साल के अंत तक आपकी काफी हद तक इच्छाओं पर यह साल खरा उतरने वाला है। मेहनत आपकी होगी, फल आपके लिए होगा। अब बात करते हैं जो गवर्नमेंट जॉब को पाना चाहते हैं। तो दोस्तों, जो आप बार बार प्रयास करते थे, आप रह जाते थे, आपका पेपर क्लियर नहीं होता था, तो इस महीने, इस साल में आप अगर मेहनत अच्छी करके आप एग्जाम देंगे तो 101% आपका एग्जाम क्लियर होने की पूरी पूरी संभावनाएँ बनती हैं, क्योंकि इस वर्ष में आपको बहुत सी खुशियाँ मिलने वाली हैं। तो मेहनत के साथ आपको फल इस वर्ष में जरूर मिलेगा, क्योंकि पिछले वर्ष में आपने बहुत से प्रभाव को सहन किया, रिश्ते नातों से आपकी दूरी हुई है, परंतु आप अपने विषय तक नहीं पहुँच पाए, धन भी एकत्रित नहीं हुआ और विद्यार्थी विद्या के क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ पाए। परंतु इस वर्ष में आपको मध्यम फल की संभावनाएँ शनि की तरफ से बनती हैं कि आपके सप्तम भाव में शनि देव जी 17 जनवरी को स्थान परिवर्तन, महापरिवर्तन करने जा रहे हैं। 30 वर्ष के बाद कुंभ राशि में और अपने मित्र के स्थान में, सातवां स्थान शुक्र का होता है, तो यहाँ पर जब शनि आकर बैठते हैं और 22 जनवरी को साथ में ही यहाँ पर शुक्र अपना स्थान परिवर्तन करेंगे, तो दोनों की अद्भुत जोड़ी बहुत से सुंदर संयोगों को बनाने वाली है। सप्तम भाव में शनि और शुक्र का ये परिवर्तन अनमैरिडों के लिए विवाह के रास्तों को खोलती है। जो लंबे समय से विवाह के लिए प्रयास कर रहे थे या कुछ ना कुछ परेशानी आ जाती थी, इस वर्ष में, इस महीने से आपके विवाह के संयोग बनने जा रहे हैं, क्योंकि ढाई वर्ष के लिए यहाँ पर शनि देव जी विराजमान रहने वाले हैं और आपको बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। तो अनमैरिडों के लिए ये खुशी की बात है कि उनके विवाह के, उनकी लाइफ में किसी पर्सन के आने के पूरे पूरे रास्ते बनते हैं, जिससे उनका जीवन खुशनुमा हो जाएगा। और जो विवाह कर चुके हैं उनके जीवन की बात की जाए तो चौदह जनवरी, सत्रह जनवरी से पहले, शब्दों के लिए मैं क्षमा चाहूँगा, 17 जनवरी से पहले शब्दों में थोड़ी सी नोकझोंक रहेगी, क्योंकि छठे स्थान में शुक्र और शनि का बैठना, कोई थर्ड पर्सन, किसी की बात ऐसी जो आपके विचारों में, आपकी बातों में आपको परेशान कर सकती है। परंतु 17 जनवरी के बाद आपका सप्तम भाव शनि और शुक्र से सुसज्जित होने के कारण आपके जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी होने वाली है। बस एक दूसरे पर विश्वास रखिएगा, अननेसेसरी बातों में एक दूसरे से बहस मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर शनि एक चीज को और देखते हैं कि आप नारी का सम्मान कितना करते हैं। आप जितना यहाँ पर नारी का सम्मान करेंगे उतना ही आपके भाग्य में वृद्धि अत्यधिक होगी। ये आप बात अपने जीवन में उतार लीजिएगा। तो गृहिणी जो घर का कार्य करती है उसको सम्मान की नजरों से देखिएगा और अपने आप को उसके सामने शायद छोटा देखने की भी आवश्यकता है, क्योंकि जो कार्य वो हल कर सकती है शायद पुरुष के लिए संभव नहीं है। तो इसलिए सम्मान की नजरों से आप अपने घर की औरतों को, माँ को या फिर धर्म पत्नी को, बहन को देखते हैं, तो इससे शनि के आपके प्रभाव में बड़ा सुंदर फल बनने जा रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों शनि की दृष्टियों की। आपके भाग्य पर अद्भुत दृष्टि शनि की रहने वाली है। यहां पर पहले से राहु मौजूद है। राहु का फल अच्छा नहीं है, परंतु शनि का फल आपको यहां पर अच्छा प्राप्त होने वाला है। अब बात करते हैं गुरुदेव की। गुरुदेव की कृपा से इस वर्ष में आप लोगों के लिए बहुत कुछ अच्छा, क्योंकि मिला जुला परिणाम शनि और शनि देव जी का और गुरु जी का रहने वाला है। जॉब में बड़े अच्छे परिवर्तन होने की संभावनाएं हैं, प्रमोशन के योग हैं। पहले आप छोटी जगह पर जॉब कर रहे थे, आपका उसमें घर नहीं चल रहा था, तो अब आपको अच्छी जॉब मिलने की इस वर्ष में संभावनाएं बनती हैं। और जो बिजनेस करते हैं उन लोगों के लिए ये वर्ष बड़ा अहम रहने वाला है। आपके बिजनेस में दिन दोगुनी रात चौगुनी होने वाली है। आपके बिजनेस में एक बहुत बड़ा परिवर्तन जिसकी आपने कल्पना भी ना की हो, वो बदलाव आपको इस वर्ष में अपने जीवन के अंदर देखने पड़ेंगे और जो आपके पुरुषार्थ में, खुशी में वृद्धि करेगा। तो दोस्तों, आज का हमारा विषय था सिंह राशि पर निर्धारित। अगला विषय हमारा रहेगा कन्या राशि। तो दोस्तों, इन सब स्थितियों में, इन सब ग्रहों की स्थितियों में एक बात भी बड़ी मायने रखती है कि आपकी कुंडली में ग्रहों की क्या स्थिति है, शनि आपका किस पोजीशन में है, बृहस्पति जी आपके किस पोजीशन में है। तो आपकी कुंडली में यदि कहीं ना कहीं शनि आपका अच्छी अवस्था में नहीं है, बृहस्पति देव जी अच्छी अवस्था में नहीं है, हमने ज्यादा ग्रहों के बारे में बात नहीं की है क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबी हो जाती है। जो आपके लिए जरूरी बातें थी वो बातें हमने आप लोगों के सामने रखी है। आप अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाइएगा और अगर विश्लेषण नहीं भी आप करवाना चाहते हैं और ग्रह स्थितियां आपके कहीं ना कहीं शनि कमजोर है, बृहस्पति कमजोर है, तो इस साल के आपके लिए बड़े प्रमुख उपाय हैं, आप कीजिएगा, आपको फल जरूर मिलेगा। सूर्य को डेली अर्घ दीजिएगा, सिंदूर, चावल, चीनी, हल्दी डाल के और जल की धार के अंदर से सूर्य को देखने का प्रयास कीजिएगा, आपको भरपूर एनर्जी प्राप्त होगी और आपके ग्रह जो वीक अवस्था में हैं वो पॉजिटिव एनर्जी से भरपूर हो जाएंगे और आप जीवन का आनंद लेंगे। और आप इस वर्ष में लाल रंग की गाय की जितनी ज्यादा सेवा करेंगे, वैसे सभी गायों की सेवा कीजिए, पर लाल गाय की सेवा के पैरों की मिट्टी को आप प्रतिदिन मस्तक पर लगाते हैं और गाय को ठंड के मौसम में गुड़ खिलाते हैं, तो ये साल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो दोस्तों, जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट में जरूर बताइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, बेजुबानों की सेवा करिएगा, जरूरतमंदों की मदद करिएगा और हमारे योग्य कोई सेवा हो तो आप हमें जरूर बताइएगा। कमेंट में जय गौ माता की जरूर लिखिएगा और सबकी मदद का आप अपने मन में उत्साह लेके आगे बढ़िएगा, क्योंकि जो औरों को देखता है उसको ईश्वर देखता है, और जो खुद को देखता है तो शायद ईश्वर उसको देखने में कुछ समय लगाता है। तो सबका भला करने के प्रयास से आप आगे बढ़िएगा। आपको आगे बढ़ने से इस दुनिया में विधाता भी नहीं रोक सकता है, क्योंकि जब आप दूसरों के भले पर उतरते हैं तो ईश्वर को आपकी छवि बड़ी सुंदर लगती है और वो आपके भाग्य में वृद्धि करने के लिए बड़े उतारू हो जाते हैं, आपका ख्याल रखने के लिए विवश हो जाते हैं। ऐसी ही है हमारे परमात्मा की छवि जो आपके लिए अच्छी रहने वाली है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले विषय पर। जय गौ माता की, जय भारत माता।